Hello friends, आप सभी को आपके अपने YouTube channel A one study area पर बहुत बहुत स्वागत है। तो जैसा कि हम लोग जान रहे हैं कि आपका जो है वो एग्ज़ाम काफ़ी नज़दीक आ चुका है और हम लोग त्रिकोणमिति के मोस्ट जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो हम लोग कर रहे थे। तो आज फिर हम एक नए वीडियो में टॉप टेन, ठीक है, टॉप टेन जो है वो Objective Question लेकर के आए हैं। तो आप वीडियो के अंत तक बने रहिए। अगर चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा जिससे सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए लाइक कर दीजिएगा वीडियो को, शेयर कर दीजिएगा और चैनल को क्या कर लीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बहुत मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉप टेन क्वेश्चन है आपका त्रिकोणमिति का ऑब्जेक्टिव, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं राकेश कुमार आप सभी को आपके अपने YouTube channel A one study area पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। हम लोग देखेंगे, हम लोग जो है दो वीडियो अगर आप नहीं देखे हैं फर्स्ट सेकेंड तो आप वो वीडियो देख लीजिए। थर्ड वीडियो है ये त्रिकोणमिति ऑब्जेक्टिव का, ये थर्ड वीडियो है। अगर आप दो नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाएंगे और वहाँ एक त्रिकोणमिति प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहाँ से आप देख सकते हैं। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, यदि साइन थीटा बराबर कॉस थीटा है, साइन थीटा बराबर कॉस थीटा है, ठीक है, तो थीटा का मान होगा, यानी इसके कहने का मतलब हुआ कि साइन थीटा बराबर है कॉस थीटा के, कॉस थीटा के। तो यहाँ जो थीटा का जो वैल्यू होगा वो इसमें से कौन होगा? ऑप्शन ए है जीरो डिग्री, ऑप्शन बी है तीस डिग्री, ऑप्शन सी है साठ डिग्री और ऑप्शन डी है पैंतालीस डिग्री। तो कौन ऐसा वैल्यू है जो साइन का भी वैल्यू है और कॉस का भी वैल्यू है, ठीक है, दोनों का वैल्यू है, साइन का भी वैल्यू है और कॉस का भी वैल्यू है, ये कौन सा वैल्यू है? तो वो हो जाएगा आपका कौन सा, तो थीटा का वैल्यू यानी कि पैंतालीस डिग्री। साइन पैंतालीस का वैल्यू भी क्या होता है, वन बाई रूट टू, और कॉस पैंतालीस का भी होता है वन बाई रूट टू। तो दोनों का जो पैंतालीस डिग्री का वैल्यू है वो बराबर होता है। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर जो है, ऑप्शन नंबर डी जो है वो क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए अगला क्वेश्चन है, यदि साइन थीटा बराबर वन बाई टू तो थीटा का वैल्यू क्या होगा, यानी थीटा का मान क्या होगा। तो देखिए क्या करेंगे, ये हमारे पास है साइन थीटा, वन बाई टू। अब आपको बताना है कि वन बाई टू जो है वो साइन कितना का वैल्यू है, वन बाई टू जो है वो साइन कितना का वैल्यू है, ठीक है। तो हम लोग जानते हैं कि साइन थर्टी डिग्री कितना degree, sine thirty degree, sine thirty degree का वैल्यू क्या है, साइन थर्टी डिग्री, इसका वैल्यू होता है वन बाई टू, ठीक है, एक बटा दो, यानी कि तो आपका ऑप्शन नंबर जो है वो डी जो है वो करेक्ट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी क्या होगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है टू टेन थर्टी डिग्री बटा one plus tan square thirty degree. चलिए इसको हम सॉल्व करते हैं, आप वीडियो के अंत तक बने रहिए, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं। ये मैं गारंटी देता हूं कि इसी जितने हम सीरीज करा रहे हैं आप रेगुलर बने रहें वीडियो में, जो है आप रेगुलर बने रहे, आप देखेंगे कि आपको इसी वीडियो में से त्रिकोणमिति के जो भी क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव पूछे जाएंगे वो आपको देखने को वहाँ मिलेंगे, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे हो गया आपका टू टेन थर्टी डिग्री, ठीक है, और बटा में है आपका one plus tan square thirty degree. अब देखिए टेन थर्टी का वैल्यू क्या होता है, ये दो रहेगा यहाँ पे गुना, ठीक है, और टेन तीस डिग्री, ठीक है, टेन तीस डिग्री का वैल्यू हम लोग जानते हैं क्या होता है, one by root three, one by root three tan तीस डिग्री, ठीक है, तो ये हो जाएगा वन बाई रूट थ्री और बटा one plus one by root three का क्या हो जाएगा स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ आप क्या देख रहे हैं कि जब हम इसको करेंगे तो ये गुना करेंगे तो ये हो जाएगा दो और बटा में हो जाएगा रूट थ्री, ठीक है। अब जब इसको आप हल कीजिएगा तो ये है वन, ठीक है, ध्यान देंगे, ये है यहाँ पे वन और प्लस जब इसको आप स्क्वायर कीजिएगा तो ये होगा एक बटा थ्री, यानी कि वन बाई थ्री हो जाएगा, एक बटा तीन हो जाएगा। इसको भिन्न के जोड़ करिएगा तो तीन एकम तीन और प्लस इसमें एक जुटेगा, यानी कि चार बटा तीन, क्या हो जाएगा चार बटा तीन, तो ये हो जाएगा बटा में चार और बटा में क्या तीन, चार बटा तीन आ जाएगा। जब इसको हम भाग से गुना में बदलेंगे तो दो बटा रूट थ्री और गुना तीन बटा क्या चार, तीन बटा क्या हो जाएगा चार। अब दो से इसको काट दीजिए तो दो से काटेंगे तो होगा दो, ये हो गया दो दूना चार, ठीक है, दो दूना चार हो गया। अब हमारे पास जो बच गया वो देखिए क्या क्या बच गया हमारे पास। तो हमारे पास जो बच गया, चलिए इसको इरेज कर देते हैं।
देखिए तो हमारे पास वो बच गया, वो क्या है, हमारे पास बचा थ्री और बट्टा में बच गया कितना, two root three, two root three ये बच गया। अब देखिए थ्री को हम लोग क्या लिख सकते हैं, थ्री को लिख सकते हैं root three into root three और बटा यहाँ है टू रूट थ्री। अब इससे ये कट जाएगा, टू रूट थ्री से रूट थ्री। अब हमारे पास बच गया, वो बच गया आपका root three by two, root three by two ये हमारे पास क्या हुआ, बच गया। तो अब क्या करेंगे कि आप ये बताइए कि रूट थ्री बाई टू जो है इसमें से किसका वैल्यू है, रूट थ्री बाई टू जो है इसमें से किसका वैल्यू है। तो आप देखेंगे कि साइन साठ डिग्री, ठीक है, साइन साठ डिग्री का वैल्यू जो होता है वो रूट थ्री बाई टू हो जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर क्या होगा, ए हो जाएगा। चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका फोर्टी फोर, ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर। चलिए तो अब यहाँ हम देखेंगे वन माइनस टेन स्क्वायर पैंतालीस और वन प्लस टेन स्क्वायर पैंतालीस। तो देखिए वन तो वन रहेगा और माइनस टेन पैंतालीस का वैल्यू कितना होता है, वन होता है, तो वन का स्क्वायर कर देंगे और बटा वन प्लस टेन पैंतालीस का वैल्यू वन, तो इसका भी स्क्वायर। अब ये क्या होगा, तो देखिए ये वन और वन का स्क्वायर वन ही होगा और बटा ये वन और फिर प्लस वन का स्क्वायर वन ही होगा। अब ये वन में से वन घटाइएगा तो जीरो और ये हो गया वन वन क्या टू, वन वन क्या हो गया टू हो गया। तो आप यहाँ क्या देख रहे हैं कि किसी भी संख्या से हम जीरो में क्या करते हैं, भाग देते हैं, तो उसका वैल्यू क्या होता है, जीरो होता है, ठीक है, उसका वैल्यू क्या होता है। लेकिन किसी संख्या में हम जीरो से भाग देते हैं तो ये होता है अपरिभाषित, इसको बोलते हैं अपरिभाषित यानी कि इन्फिनिटिव, ठीक है, ये आप ध्यान रखेंगे। तो आपका यहाँ जो आंसर है वो आंसर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर जो है डी हो जाएगा इस क्वेश्चन का correct answer, option number D, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फोर्टी फाइव। यहाँ पे कहा गया है कि साइन टू ए और बराबर टू साइन ए, अब ये दोनों बराबर हो, कैसे बराबर होगा, तो देखिए हम अगर ये जीरो, ठीक है, ए के जगह जीरो रखते हैं तो सब क्या होगा, बराबर हो जाएगा, सब क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ भी जीरो रखिएगा और यहाँ भी जीरो रखिएगा तो ये सब पूरा के पूरा क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो आपका इस क्वेश्चन का जो ऑप्शन नंबर ए है वही हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है, करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 46। इसमें हम क्या देख रहे हैं, टू टेन थर्टी डिग्री, तो टू को टू रहने दीजिए और टेन थर्टी डिग्री का वैल्यू कितना होता है, तो वो हो जाएगा आपका one by root three, one by root three, ठीक है, और बटा one minus two tan square thirty degree, sorry one minus tan square thirty degree, तो थर्टी डिग्री टेन थर्टी डिग्री का वैल्यू हो गया रूट थ्री, इसका कर देंगे स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए यहाँ हो जाएगा टू अपॉन रूट थ्री और यहाँ पे अपॉन फिर करेंगे वन और माइनस, देखिए जब इसको आप स्क्वायर को यहाँ पे स्क्वायर ये पूरा को हल करेंगे, ठीक है, तो वन बाई रूट थ्री को जब दो बार गुना करेंगे तो ये आएगा वन बाई थ्री, क्या आ जाएगा वन बाई थ्री आ जाएगा। यहाँ से इसको गुना करेंगे तो ये हो जाएगा कितना थ्री, और थ्री में से वन घटाएंगे तो होगा टू, कितना हो जाएगा टू, यानी टू बाई क्या हो जाएगा थ्री, टू बाई थ्री हो जाएगा, टू बाई क्या होगा थ्री। चलिए देखते हैं, इसको इरेज कर देते हैं, टू बाई थ्री। तो देखिए आप ध्यान से, ये हो गया टू बटा रूट थ्री और गुना, यहाँ ये पूरा हल करने पर आएगा टू बाई रूट थ्री, ठीक है, टू बाई रूट थ्री, तो ये थ्री ऊपर चल जाएगा यानी थ्री बाई टू हो जाएगा, क्या हो जाएगा थ्री बाई टू। अब टू से टू ख़त्म, टू से टू क्या हो गया ख़त्म हो गया। उसके बाद यहाँ देखिए ये थ्री है, थ्री को हम क्या लिख सकते हैं रूट थ्री गुने रूट थ्री और बटा में ये क्या है रूट थ्री। अब रूट थ्री से रूट थ्री ख़त्म, रूट थ्री से रूट थ्री क्या हो गया ख़त्म हो गया, यानी कट गया। हमारे पास क्या बचा, सिर्फ बच गया हमारे पास रूट थ्री, क्या बच गया रूट थ्री। अब देखिए कि इसमें रूट थ्री किसका मान है, ऑप्शन ए में है साठ डिग्री का, ऑप्शन बी में है साइन साठ, ठीक है, और ऑप्शन सी में है टेन साठ और ऑप्शन डी में है साइन तीस। रूट थ्री पूछा गया है, तो हम लोग सब आदमी जानते हैं कि रूट थ्री जो है वो आपका टेन साठ डिग्री का वैल्यू होता है। किसका वैल्यू होता है, टेन साठ डिग्री का। तो आपका ऑप्शन नंबर सी जो है हो जाएगा इस क्वेश्चन का correct answer, option number C, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है forty seven, one plus tan theta और plus sec theta, one plus cot theta और माइनस कॉसेक थीटा। देखिए ये क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में पूछा गया है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन ये क्वेश्चन जो है थोड़ा सा लॉन्ग है, इसको आपको बनाना पड़ेगा, ठीक है। और <clears throat> मैं बता दूं कैसे क्या कीजिएगा। जैसे ये होगा आपका वन प्लस, ठीक है, टेन को आप बदलिएगा क्या साइन थीटा और बटा क्या कॉस थीटा, साइन थीटा बटा कॉस थीटा माइनस सेक को बदलिएगा वन बाई कॉस थीटा, ये हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद इसमें आते हैं, तो इसमें इसमें भी आपको चेंज करना है। तो ये हो जाएगा वन प्लस कॉट को बदलिएगा कॉस थीटा और बटा में क्या साइन थीटा, ये सब फार्मूला आपको ध्यान में होना चाहिए, ठीक है। और minus one by sine theta, ये हो जाएगा ये दोनों। अब इस ये दोनों इसका एलसीएम इसका भी एलसीएम कीजिएगा, एलसीएम करने के बाद फिर आगे हल कीजिएगा तो आपको आंसर आ जाएगा, ठीक है। हम लॉन्ग यानी वीडियो लॉन्ग ना हो इसके लिए जो है आपको इतना प्रोसेस बता दिए, इससे आगे आप कर सकते हैं। अगर आपको समझ में नहीं आता है तो आप कमेंट बॉक्स में हमें लिखेंगे, हम स्पेशल जो है इस टाइप के दो चार क्वेश्चन का जो है आपको हम वीडियो बना देंगे, ठीक है। तो चलिए हम लोग चलेंगे, इसका आंसर जान लेते हैं कि इसका आंसर क्या होगा। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा फोर्टी सेवन का, फोर्टी सेवन का जो आंसर है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर जो है सी हो जाएगा, यानी दो आएगा। जब देखिए इसका ये पूरे पार्ट यहाँ जो दिख रहा है आपका, ये पूरे पार्ट में आ जाएगा वन और ये पूरे पार्ट में आ जाएगा वन, ठीक है। मतलब पूरा हल कीजिएगा तो आपका आंसर टू आ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। चलिए बढ़ते हैं दूसरे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट, यहाँ कहा गया है sec theta plus tan theta one minus sine theta बराबर है, यानी किसके बराबर है। आप वीडियो को रोक करके खुद से बनाइए, अगर आपसे नहीं बनता है फिर वीडियो को देखिए, ठीक है। चलिए तो इसको हम सॉल्व करते हैं। अब कैसे सॉल्व करेंगे वो ध्यान से देखेंगे आप। यहाँ पर मेरे पास जो है वो सेक थीटा है और टेन थीटा, यहाँ पे सेक थीटा यहाँ पे टेन थीटा। तो चलिए इसको बदलेंगे तो वन बाई हो जाएगा कॉस थीटा, क्या होगा कॉस थीटा, और प्लस ये हो जाएगा साइन थीटा और बटा में क्या कॉस थीटा, साइन थीटा बटा में कॉस थीटा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और इधर है हमारे पास वन माइनस साइन थीटा, ठीक है, ये है। अब जब आप इसका एलसीएम कीजिएगा तो ये होगा कॉस थीटा, तो ऊपर में हो जाएगा वन प्लस साइन थीटा, आपको भी इनका जोड़ मालूम होगा। तो यहाँ हो जाएगा वन, क्योंकि ये कॉस से कॉस क्या हो जाएगा, यहाँ कॉस से कॉस, ये कॉस से कॉस खत्म, तो ये वन हो गया, यहाँ कॉस से कॉस खत्म तो ये साइन हो गया, और यहाँ क्या है वन माइनस साइन थीटा, ये हमारा है वन माइनस साइन थीटा, ठीक है। अब देखिए अब हम क्या करेंगे, इतना आप लोग लिख लेंगे, इतना आप नोटबुक में लिख लेंगे, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। इसके लिए हमको इरेज करना पड़ेगा, ठीक है। चलिए तो इतना को हम क्या कर देते हैं, इरेज कर देते हैं। चलिए अब देखते हैं, आगे का जो प्रोसेस था मेरे पास, मेरे पास आया था क्या, वो आ गया था आपका वन प्लस साइन थीटा और बटा में क्या था, कॉस थीटा, ठीक है, और इस तरफ था वन माइनस क्या, साइन थीटा, जो आपका बगल में यहाँ लिखा हुआ है, ठीक है, यहाँ लिखा हुआ है। अब देखिए यहाँ पे आप क्या देख रहे हैं कि ये हो गया ए प्लस बी और ये हो गया A minus B, A plus B into A minus B क्या होता है, A square minus B square, क्योंकि हम लोग जानते हैं A square minus B square बराबर ए प्लस बी और ए माइनस बी, ये होता है। तो चलिए हम इसको लिख सकते हैं A square minus B square लिख सकते हैं, और बटा में क्या है, कॉस थीटा। अब A square minus B square, तो इसको एक का स्क्वायर कीजिएगा तो एक ही होगा, तो इसको हम लिख सकते हैं एक माइनस साइन स्क्वायर थीटा, ये लिख सकते हैं। अब बटा में क्या हो गया, कॉस थीटा, बटा में क्या हो गया, कॉस थीटा। अब हम लोग एक फार्मूला जानते हैं, one minus sine square theta होता है क्या, cos theta, cos square theta क्या होता है, कॉस स्क्वायर थीटा, और बट्टा में आ जाइए आपका है कॉस थीटा, क्या है, कॉस थीटा। अब ये कॉस थीटा से हम लोग ये स्क्वायर कर देंगे, ठीक है, तो हमारे पास बच जाएगा क्या, कॉस थीटा, हमारे पास क्या बचेगा, कॉस थीटा। अब देखिए इसमें cos theta option number D में है, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी में है, तो क्वेश्चन नंबर 48 का जो है ऑप्शन नंबर डी जो है वो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आशा करते हैं आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, ठीक है। पहले आप क्या कीजिएगा कि वीडियो को रोकिएगा, उसके बाद खुद से बनाइएगा, ठीक है, जिससे आपका प्रैक्टिस बेहतर हो जाए, और जब कहीं पे प्रॉब्लम हो तब आप वीडियो को देखिए, तब मज़ा आएगा पढ़ने में, ठीक है। लेकिन वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि यहाँ से आप सीख रहे हैं, क्या कर रहे हैं, सीख रहे हैं। चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास one plus tan square A और one plus cot square A, one plus tan square A और one plus cot square A. तो आपको फार्मूला याद होगा, one plus tan square A जो है वो होता है आपका sec square A, sec square A और बटा one plus cot square A होता है आपका cosec square, cosec square A, cosec square A, ठीक है, कॉसेक स्क्वायर ए। ये आपको पहले से ज्ञात है, मालूम है, ठीक है। चलिए अब हम बढ़ते हैं, सेक को हम लिख सकते हैं one by cos square A, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। उसके बाद बटा कॉसेक को लिख सकते हैं वन बटा साइन स्क्वायर ए, ठीक है। चलिए अब जैसा कि आप देख रहे हैं कि ये हमारा भाग में है, क्या चीज़ में है, भाग में, इसको गुना में बदलेंगे। गुना में बदलने के लिए हम क्या करेंगे, तो इसको हम पहले हटा देते हैं यहाँ से, आप कॉपी में नोट डाउन करते चलेंगे। चलिए तो हम क्या करेंगे कि वन बाई ये हो जाएगा कॉस स्क्वायर ए और गुना ये हो जाएगा साइन स्क्वायर ए अब बट्टा में वन, क्योंकि भाग को जब गुना में बदलते हैं तो नीचे वाला क्या होता है, पलट जाता है, उल्टा हो जाता है, ठीक है। अब देखिए हमारे पास आ गया, क्या आ गया, तो हमारे पास मिल गया क्या, साइन स्क्वायर ए और बटा कॉस स्क्वायर ए, ये मिल गया। अब साइन स्क्वायर ए बटा कॉस स्क्वायर ए क्या होता है, ये होता है tan square A, tan square A, ठीक है। तो आपका ऑप्शन नंबर डी जो है टेन स्क्वायर ए इस क्वेश्चन का हो जाएगा correct answer. Option number D जो है क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए ये आपका क्वेश्चन रहा फिफ्टी क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, आप इसको ध्यान से खुद बनाइए और इसके बाद जो है वीडियो को देखिए। चलिए तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि लिखा हुआ है कॉस के power four A minus sine के पावर फोर ए, इसको हल करना है और देखना है कि इसमें से कौन सा मेरा आंसर होगा। चलिए हल करते हैं। तो आप देखिए कि कॉस जो है इसको हम लिख सकते हैं कॉस के पावर टू का होल टू, ये लिख सकते हैं। अब माइनस माइनस साइन को क्या, साइन को भी लिख सकते हैं साइन स्क्वायर का स्क्वायर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ये लिख सकते हैं हम लोग, क्योंकि फिर गुना करेंगे टू इंटू टू तो फोर हो जाएगा। क्या करेंगे, गुना करेंगे तो टू इंटू टू क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा, और यहाँ पे इसको भी दोनों को गुना करेंगे तो फोर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब हम यहाँ से क्या देख रहे हैं कि ये हो गया A square minus B square, A square minus B square, तो क्या होगा A plus B into A minus B. चलिए कर देते हैं, ए प्लस बी यानी कि cos square A, cos square A, यहाँ पे ए लिख लेंगे, और प्लस साइन स्क्वायर ए, ये हो गया ए प्लस बी। अब होगा ए माइनस बी, तो कॉस स्क्वायर ए और माइनस साइन स्क्वायर ए, ठीक है, ये हो गया। अब देखिए इसका वैल्यू तो हम लोग जानते हैं कि वन होता है, इसका वैल्यू क्या होता है, वन होता है, sine square plus cos square one. यहाँ पे क्रम बदला हुआ है तो जोड़ में जो है योग में क्रम बदलने पर मान में कोई परिवर्तन नहीं होता है, ठीक है। तो आप ध्यान रखेंगे। Sine square plus cos square क्या हो गया, वन हो गया। तो चलिए अभी वन हो गया तो यहाँ गुना में इसका कोई वैल्यू नहीं है, एक से गुना करेंगे तो उतना ही होगा। अब देखेंगे हम इस पार्ट को, ठीक है, इस पार्ट को देखेंगे। उससे पहले हम क्या करते हैं, ऊपर वाले को इरेज कर देते हैं। चलिए इसको हटा देते हैं, आप लिख लिए होंगे। चलिए इस पार्ट को हम लोग देख लेते हैं क्या होगा, इसे देख लीजिए। ये हमारा पार्ट है cos square A minus sine square, cos square A minus sine square A. चलिए इसमें से हम साइन को बदल देते हैं, ठीक है, माइनस वाला को बदल देते हैं। ये हो जाएगा कॉस स्क्वायर ए और माइनस, इसको बदलेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा one minus cos square A, ठीक है। साइन स्क्वायर का फॉर्मूला क्या होता है, one minus cos square theta, ठीक है। अब देखिए तो ये होगा हमारा कॉस स्क्वायर ए और माइनस इसमें गुना करेंगे तो माइनस वन और माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपका है ये हो गया माइनस, यहाँ भी क्या हो गया माइनस, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस कॉस स्क्वायर ए, ठीक है, ये हो गया। अब आप ध्यान से देखेंगे कि ये कॉस स्क्वायर ये एक और कॉस स्क्वायर ये दो हो गया, तो यहाँ होगा टू कॉस स्क्वायर ए और माइनस वन, क्या हो गया माइनस वन। आप ध्यान से देखिए कि ये ऑप्शन जो है वो आपके किस में दिया हुआ है, two cos square minus one, तो देखिए इसमें नहीं है, इसमें भी नहीं है, इसमें नहीं है, आपका ऑप्शन नंबर बी में, किसमें है आपका ऑप्शन नंबर बी में है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है। तो आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लग रहा है तो आप अपने साथियों को शेयर कर दीजिए, जिससे उनका भी बेनिफिट हो जाए, ठीक है। और आप लोग जैसा कि जानते भी हैं कि एक फरवरी से आपका नया बैच, ठीक है, क्लास टेंथ का नया बैच स्टार्ट होने जा रहा है। तो अपने साथियों, अपने आस पड़ोस, अपने सभी दोस्तों को बता दें ये सूचना कि एक फरवरी से A1 STUDY AREA जो है एक बेहतरीन क्लास लेकर के आ रही है आपके यूट्यूब चैनल पे, ठीक है। जो जिस तरह से यहाँ पे मतलब क्लास कराया जाएगा, हर सब्जेक्ट का क्लास कराया जाएगा, तो हम सबसे बेहतर और बेस्ट दिया जाएगा, ठीक है। तो चलते हैं, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।